Hello and I welcome you all to world affairs. मैं हूं prashant dhawan। नाउ यहाँ पे आप देख पाएंगे आर्टिकल 15 इंडियंस को बचा लिया गया है और जो शिप हाईजैक की जा चुकी थी indian commandos ने उसे कंप्लीटली सैनिटाइज कर दिया है एक ऑपरेशन के अंडर। और indian navy ने इससे रिलेटेड जो सारी वीडियोस है ये पूरी दुनिया को और ऑफ कोर्स सभी इंडियंस के साथ शेयर करी है, ये दिखाने के लिए कि इंडियन ओशन में indian navy के पास कितनी कैपेबिलिटी है और कल को कोई भी शिप अगर हाईजैक होती है जहां पर इंडियंस की जान खतरे में है तो जल्द से जल्द indian commandos एक्शन में आ जाएंगे। नाउ यहाँ पे आप लोग देख पाएंगे ट्वीट है indian navy के स्पोक्समैन की और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन शेयर करी गई है। यहाँ पे लिखा है कि indian navy ने स्विफ्ट रिस्पॉन्स किया है और जो हाईजैक करने की कोशिश की जा रही थी ना एम वी लीला नॉरफॉल्क को, एम वी लीला नॉरफॉल्क एक शिप है, ये नॉर्थ अरेबियन सी में सेल कर रही थी और तभी इसको सोमालिया के पायरेट्स ने हाईजैक करने की कोशिश करी। उसके बाद क्या होता है कि indian navy कैटेगोरिकली वार्न करती है हाईजैकर्स को कि हम लोग आपके पीछे आ रहे हैं और हम लोग बड़ा एक्शन लेंगे, जल्द से जल्द शिप से दूर हो जाओ। यहाँ पे आप देख पाओगे the attempt of hijacking by the pirates was probably abandoned with the forceful warning of the Indian navy. और नीचे यहाँ पे आप देख पाएंगे ये जो वीडियोस है ना, ये आप देख पा रहे होगे, ये वो कार्गो शिप है जिसे सोमालिया के पायरेट्स ने हाईजैक करने की कोशिश करी। उसके बाद पहले तो indian navy ने दूर से वार्निंग दी आसपास की शिप से कि हम बड़ा एक्शन लेंगे, ड्रोन से आएंगे हम लोग, हमारे पास पोसाइडन है, उसके बाद हमारे commandos भी रेडी है। और यहाँ पे आप देख पाओगे जो शिप है इसमें indian navy के commandos हैं। जल्द से जल्द ये शिप पर पहुंच गए और इस शिप को कंप्लीटली सैनिटाइज कर दिया। यहाँ पे आप देख पाएंगे ये एक और एंगल आपको दिख जाएगा, ये नीचे indian navy के commandos हैं, ये जल्द से जल्द यहाँ पर शिप में पहुंच गए और कोई भी यहाँ पर अनहोनी ना हो इसके लिए पहले ही एक्शन स्टार्ट कर दिया। और ये एक्चुअली बहुत ज़्यादा रेयर फुटेजेस हमारे सामने आई है जहाँ पे हम indian navy के जो मार्कोस हैं इन्हें एक्शन पे देख पा रहे हैं। नाउ मार्कोस क्या है? मार्कोस देखिए एक, अ, शॉर्ट फॉर्म है for Indian navy commando force. बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट फोर्स है indian navy की। काफ़ी बार ऐसे ऑपरेशंस में इनका क्रिटिकल रोल होता है। और आप इमेजिन करके देखिए indian navy अगर स्विफ्टली एक्शन ला लेती ना तो सोमालिया के जो पायरेट्स हैं जब ये एक शिप को कब्जा लेते हैं उसके बाद, अ, कई रिपोर्ट्स आई हैं कि ये जो क्रू के लोग हैं उनको मार डालते हैं, अ, हरास करते हैं कंट्री को कि, अ, अगर इनकी जान बचानी है तो हमको इतने मिलियन डॉलर्स दो। काफ़ी बार शिप को भी जला के चले जाते हैं। तो एक बहुत बड़ी अनहोनी यहाँ पर टाल दी गई। और इसके बारे में जानकारी देखिए, सबसे पहले यूके का एक पोर्टल है यूके एमटीओ, वहां से इंडिया को मिली और उसके बाद indian navy ने एक्शन स्टार्ट कर दिया। अब यहाँ पे ना आपको एक बात समझनी होगी कि इस इंसिडेंट से ना इंडिया की जो ओवरऑल पावर है और जो इंपॉर्टेंस है इंडिया की अरेबियन सी में, ये प्रॉपरली हाईलाइट होती है, स्पेशली एक ऐसे टाइम में जब हूती रिबेल्स लगातार जो कार्गो शिप्स हैं उनको टारगेट कर रहे हैं।
और आप अगर वर्ल्ड मीडिया देखोगे, सीएनएन, बीबीसी, अल जजीरा, जी हाँ इवन अल जजीरा जो यूजुअली इंडिया के बारे में ऐसी न्यूज़ इतनी कवर करता नहीं है, अल जजीरा को भी यहाँ पर यह बात रिपोर्ट करनी पड़ी कि indian navy ने एक शिप को इंटरसेप्ट किया जो क्रू था यहाँ पर। बाय the way ऐसा नहीं था कि सभी लोग जो इस शिप में थे ये इंडियन थे, 21 लोगों का क्रू था, उसमें से 15 इंडियन थे, बाकी कई और कंट्री के भी थे, तो उनकी जान भी यहाँ पर बचाई गई है। और एक बड़ा हाईजैक अटेम्प्ट इंडिया ने टाइम पर रोक दिया। नहीं तो वैसे मैं आपको बता दूं, ऐसे हाईजैक अटेम्प्ट्स पहले ही रोक देना बहुत ही ज़्यादा रेयर होता है। और वर्ल्ड मीडिया आज के समय ये बात भी रिपोर्ट कर रहा है कि indian navy ने ना सिर्फ इस शिप को बचाया है, उसके अलावा इंडिया ने अब अरेबियन सी में एडिशनल डिप्लॉयमेंट बढ़ा दी है वॉरशिप्स की, ताकि कल को कोई और ऐसा इंसिडेंट ना हो जाए। क्योंकि सोमालिया के जो पायरेट्स हैं, देखिए एक बार मैं आपको मैप पे दिखा देता हूँ सोमालिया है कहाँ पर, फिर यहाँ पे पायरेट्स का इशू आता क्यों है ये भी आपको समझा देता हूँ। ना यहाँ पे आप लोग देख पाएंगे ये एशिया का मैप और ये है हमारा प्यारा भारत, और यहाँ पे आपको दिख जाएगा सोमालिया। एक करोड़ सत्तर लाख आबादी का देश है। और सोमालिया की मेन प्रॉब्लम ये है कि ओवर द ईयर्स कई बार यहाँ पर सरकार कोलैप्स कर चुकी है, पॉवर्टी बहुत ज़्यादा हाई है। और सिंस देखिए सोमालिया का एक बहुत ही बड़ा कोस्टल रीजन है ना, यहाँ पे बहुत सारे पायरेट के जो ग्रुप्स हैं ये खड़े हो गए। इनका सिंपल काम ये होता है, एक शिप को कर लेते हैं ये हाईजैक और उसके बाद मांगते हैं फिरौती। एक टाइम पर ना, मुझे याद है 2011 के आसपास का ये टाइम था, एक साल में इन लोगों ने, सोमालिया के पायरेट्स ने 212 अटैक्स कैरी आउट किए थे। वर्ल्ड बैंक ने हाथ जोड़ लिए थे, उन्होंने ये कहा था कि वर्ल्ड इकोनॉमी को हर साल 18 बिलियन डॉलर्स का लॉस हो रहा है बिकॉज ऑफ सोमालिया पायरेट्स। हालांकि तब से लेकर अब तक आप अगर कंपेयर करोगे ना, तो ओवरऑल जो हाईजैकिंग का नंबर है सोमालिया पायरेट्स का, ये काफी हद तक गिर चुका है। मगर पिछले कुछ समय में जब से यमन के जो हूती रिबेल्स हैं वो लगातार अटैक कर रहे हैं शिप्स को अरेबियन सी में और जगह, इससे सोमालिया के पायरेट्स को भी आप कह लीजिए इनको वापस एक रीजन मिल गया है एक्टिव होने का। क्योंकि बहुत सारी शिप्स हैं वो रेड सी से जब गुजरती है ना, उसके बाद वो शिप्स कोशिश करती है कि गल्फ ऑफ एडन के बिल्कुल साउथ से होकर निकले ताकि हूती रिबेल्स उनको अटैक ना कर ले। और इसी बात का आज के समय फायदा उठा रहे हैं सोमालिया के पायरेट्स। तो अब आप यहाँ पर समझ गए होंगे कि ये प्रॉब्लम कितनी ज़रा बड़ी है और क्यों अल जजीरा, बीबीसी सब लोग आज के समय प्रशंसा कर रहे हैं भारतीय नौसेना की। ये देखकर जेन्युइनली आई फील प्राउड, बहुत अच्छा लग रहा है ये देखकर कि Indian Navy rescue sailors on board a ship attacked by pirates off Somali coast. और यहाँ पे आप देख पाओगे जर्मन मीडिया, हर जगह भारत की नौसेना की प्रशंसा की जा रही है, क्योंकि अगेन एक टाइम पर सोमालिया के जो पायरेट्स थे एक बहुत ही बड़ा सरदर्द था। ये सरदर्द दुनिया के सामने अगर वापस आ जाता ना, अगर मान लो ये इनका हाईजैक अटेम्प्ट सक्सेसफुल हो जाता, ये सोमालिया के पायरेट्स ज़्यादा एक्टिव हो जाते, इनके जो बाकी ग्रुप्स हैं वो भी एक्टिव हो जाते। अब एटलीस्ट इस फेलियर के बाद ना बाकी जो सोमालिया के पायरेट्स के जो ग्रुप हैं वो भी कहेंगे कि देखिए indian navy इस वक्त अरेबियन सी में बहुत ज़्यादा एक्टिव है, तो बिना बात पे जो ये शिप्स हैं निहत्थी शिप्स, इनको हाईजैक करने की कोशिश करना इट इज़ पॉइंटलेस। और इंडिया ने देखिए यहाँ पे ना इस रीजन को एक मैसेज ये भी दिया है कि सिर्फ यूएसए पर डिपेंड करने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि मुझे याद है जब भी ये इशू सामने आता था, ये सोमालिया के पायरेट्स का, दुनिया देखती थी यूएसए को कि यूएसए ही आएगा यहाँ पे, यूएसए बचाएगा सबको। क्योंकि आप अगर अरेबियन सी का ये एरिया देखो ना, यहाँ पर उस टाइम के हिसाब से 2010 के हिसाब से अगर हम देखें तो कोई ज़्यादा बड़ी navy एक्टिव थी नहीं। आई मीन इन कंट्रीज़ को भी आप देख लीजिए, इनके पास कोई ज़्यादा बड़ी navy है नहीं। तो यूएसए से लोग एक्सपेक्ट करते थे कि अमेरिकन navy सबको बचाएगी, बट इंडिया ने एक मैसेज यहाँ पर सेंड कर दिया है कि ऐसा नहीं है कि सिर्फ यूएसए पे आपको डिपेंड करना है, India can provide proper security in the Arabian Sea. तो ये देखिए एक प्राउड मोमेंट है इंडिया के लिए। अरेबियन सी में मुझे लगता है कि indian navy का जो रोल है बढ़ने वाला है और इन द फ्यूचर बहुत सारी और न्यूज़ आएगी, तो कुछ और डेवलपमेंट्स होती है तो मैं आपके लिए बाद में अपडेटेड वीडियो ले आऊँगा। और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूँ कि unacademy की एक मेगा सेल एक्टिवेट हो चुकी है जिसमें आपको पचास परसेंट डिस्काउंट मिलेगा। तो कमेंट सेक्शन में जाइए, यहाँ पे आपको लिंक मिल जाएगा। ये इस लिंक पर यहाँ पे आपको करना है क्लिक और इधर आप देख पाएंगे अगर ये जो कोड है पी डी टेन ये आप लगा देते हैं तो सीधा सीधा प्राइसेस पचास परसेंट गिर जाएंगे। ये biggest ever offer on IAS subscription है बाय unacademy, flat पचास परसेंट ऑफ और uh, साथ में छः महीने आपको एक्स्ट्रा मिलते हैं एक्सटेंशन के। तो uh, ये जो कोर्सेज हैं ये आप परचेज कर सकते हैं। So this is the end of this video. Thanks for listening and as I always say, may the gods watch over you.